फ्रेंड्स नमस्ते, मैं राजकुमारी, मेरे राज टेरेस गार्डन में आपका बहुत स्वागत है। और फ्रेंड्स जो वीडियो का जो आज टॉपिक है फ्रेंड्स वो है गुड़हल के पौधे से अधिक फूल कैसे लिए जाए। फ्रेंड्स मेरे चैनल पर आप पहली बार हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरे वीडियो को लाइक कर देना। इस प्रकार की वीडियो मैं आपके लिए लाती रहूँगी। और फ्रेंड्स ये देखो मेरे गुड़हल का पौधा है और कितने अच्छे से इसकी फ्लावरिंग हो रही है फ्रेंड्स। देखो सारे ही फूलों से भरा हुआ है। और फ्रेंड्स ये मैंने इस गमले में लगा रखा है फ्रेंड्स। और इसके लगाने का जो साइज़ होता है फ्रेंड्स पंद्रह इंच से ऊपर वाले पोट में ही इसको लगाना चाहिए, जस जब अच्छे से ये फ्लावरिंग करता है फ्रेंड्स। देखो मेरे गुड़हल का प्लांट और कितने अच्छे से ये फ्लावरिंग कर रहा है। देखो फ्रेंड्स फ्रेंड्स जो गुड़हल का ये पौधा है फ्रेंड्स साल भर ही फ्लावरिंग करता है फ्रेंड्स। इसकी कुछ केयर करनी पड़ती है और इसके टाइम पे खाद डालना चाहिए। तो मैं आपके साथ में बताती हूँ मैं क्या क्या डालती हूँ जिससे मेरे इतने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। सबसे जो पहली चीज़ होती है फ्रेंड्स कि किस साइज़ के आपने पोट में लगा रखा है। तो फ्रेंड्स इसको लगाने के लिए आपको पंद्रह इंच से ऊपर वाले गमला लेना चाहिए, क्योंकि ये हैवी फील्डर पौधा होता है, क्योंकि ये फ्लावरिंग करता रहता है। धूप की बात की जाए तो फ्रेंड्स इस गुड़हल के पौधे के लिए कम से कम छः सात घंटे की धूप मिलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फ्रेंड्स ये धूप में अच्छे से फ्लावरिंग करता है। इस गुड़हल को है जो कटिंग से भी अच्छे से ग्रो किया जा सकता है फ्रेंड्स, और इसमें मैंने वीडियो भी बना रखा है, तो मेरे आप डिस्कशन बॉक्स में चेक कर लेना फ्रेंड्स। ये कटिंग से बहुत ईजी तरीके से लग जाता है। और फ्रेंड्स देखो मैंने ये कटिंग से ग्रो किया था, इसको गुड़हल की कटिंग लगाई थी फ्रेंड्स, और देखो कितनी सारी इसमें कलियाँ बन रही है। और फ्रेंड्स ये साल भर ही फ्लावरिंग करता है और बहुत ही सुंदर इसके फूल लगते हैं फ्रेंड्स देखो। और देखो फ्रेंड्स ये दूसरे वाला है जो मैंने कटिंग से कटिंग अच्छे से इतनी अच्छे से ग्रो की बारिश में लगाई थी फ्रेंड्स, और देखो कितने अच्छे से इसमें कलियाँ ही कलियाँ बन रही है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये कटिंग से भी अच्छे से ग्रो हो जाता है। तो अच्छी अच्छी फ्लावरिंग के लिए फ्रेंड्स इसमें खाद डालना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स मैं इसमें जो वर्मी कंपोज होता है वो डालती हूँ फ्रेंड्स, और मैं कितनी मात्रा में डालती हूँ मैं बताती हूँ आप। जितने भी फ्लावर प्लांट होते हैं उनके लिए खाद बहुत ज़रूरी होती है फ्रेंड्स, क्योंकि खाद से उनके अंदर एक तरह से प्रोटीन की अच्छी मिल जाती है फ्रेंड्स, और पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होती है। तो फ्रेंड्स हफ्ते में एक बार खाद डालना बहुत ज़रूरी होता है। इसमें जो इसमें अच्छी फ्लावरिंग के लिए फ्रेंड्स जो मैं खाद डालती हूँ फ्रेंड्स वो है वर्मी कंपोज। और फ्रेंड्स ये भी है ना जो गोबर की खाद से ही बनाई जाती है। ये एक एक गमले में कितनी मात्रा में डालनी चाहिए मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स जो ये वर्मी कंपोज की थैली, ये वर्मी कंपोज जो खाद है फ्रेंड्स ये नर्सरी वालों के पास ही मिल जाता है, और जो एग्रीकल्चर शॉप होती है फ्रेंड्स वहाँ पे इजी तरीके से ये मिल जाता है। फ्रेंड्स आपके पास में ये भी नहीं है तो आप ये गोबर की खाद ले सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ये भी गोबर की खाद से ही बनाई जाती है फ्रेंड्स वर्मी कंपोज भी।
फ्रेंड्स, हफ़्ते में एक बार इसकी गुड़ाई करनी चाहिए, क्योंकि गुड़ाई से फ्रेंड्स हवा का सर्कुलन बना रहता है। और जब भी खाद डालो फ्रेंड्स तो हमेशा एक बार निंदाई करनी चाहिए अच्छे से, और निंदाई करने के बाद में ही खाद डालना चाहिए। और फ्रेंड्स, मैंने इसकी गुड़ाई कर ली है फ्रेंड्स। और ये जो वर्मी कंपोज है फ्रेंड्स, एक गमले के हिसाब से फ्रेंड्स मैंने ये सौ ग्राम के ग्राम ले लिया है आइडिया से। और फ्रेंड्स, इसमें सारे में निंदाई करके और इसमें सारे में डालना है। और फ्रेंड्स, डायरेक्ट ऐसा नहीं डालना चाहिए, हमेशा गुड़ाई करके ही खाद डालना चाहिए। फ्रेंड्स, जब भी खाद डालो फ्रेंड्स, या तो आप मॉर्निंग में डालो या शाम को डालो फ्रेंड्स, क्योंकि सुबह शाम का टाइम है ना खाद डालने के लिए सबसे अच्छा रहता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, पानी की बात की जाए तो फ्रेंड्स इसको पानी भरपूर मात्रा में चाहिए फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, मिट्टी है ना वेल ड्रेन होनी चाहिए। जो गुड़ेल का पौधा है फ्रेंड्स, इसके अंदर एक एक वाइट कलर की जो मक्खी होती है फ्रेंड्स, वो ज़्यादा लग जाती है कभी कभी, जो क्या पौधे को ख़राब कर देती है। तो फ्रेंड्स, इसमें क्या है कि नीम ऑयल का स्प्रे करते रहना चाहिए। बारिश का सीज़न चल रहा है फ्रेंड्स, तो अभी मेरे इसमें भी लग गए थे, तो मैंने नीम ऑयल का सभी पौधों पे मैंने स्प्रे किया था फ्रेंड्स, तो वो उसका वीडियो भी मैंने शेयर किया था, तो आप उसको देख लेना फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, नीम ऑयल का स्प्रे कैसे करना चाहिए और कितनी मात्रा लेने चाहिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ। जैसे एक लीटर पानी ले लिया है और फ्रेंड्स जो इस प्रकार से जो ये नीम ऑयल आता है, जो भी एग्रीकल्चर शॉप पे इजी से मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, इसके क्या करना है कि जैसे एक लीटर बोतल है फ्रेंड्स, इसमें पाँच छः बूंद डालनी है, पाँच छः एम एल बोल लो आप, और इसको अच्छे से मिक्स करना है। और फ्रेंड्स, मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है बोतल के अंदर, और इससे इस पर स्प्रे करूँगी फ्रेंड्स मैं। और फ्रेंड्स, मैं इस पर स्प्रे कर रही हूँ फ्रेंड्स, देखो। और सारे पौधे में करनी चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें वाइट कलर की जो मक्खी होती है ना फ्रेंड्स, वो लग जाती है और वो छूटती भी नहीं है। तो फ्रेंड्स, आपको हफ्ते में एक बार ऐसे स्प्रे करना चाहिए नीम ऑयल से। और फ्रेंड्स, नीम की पत्तियों से कैसे खाद बनाया जाता है उसका वीडियो भी मैंने डाल रखा है, तो फ्रेंड्स मैं आपको लिंक दे दूँगी, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना फ्रेंड्स। उससे भी अच्छे से कीड़े मर जाते हैं और पौधा भी स्वस्थ रहता है। आप लोग भी अपने घरों में इस प्रकार से यानी जो फ्लावर प्लांट वेजिटेबल लगाइए फ्रेंड्स, इससे क्या है कि घर का वातावरण भी शुद्ध रहता है और घर में पॉजिटिव भी बनी रहती है। आज का वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे मेरे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। Thank you.